गुड मॉर्निंग दोस्तों, आइए आज के करंट अफेयर के साथ आगे बढ़ा जाए। कुछ प्रॉब्लम की वजह से वीडियो नहीं बन पा रहा था, इसके लिए सॉरी। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, विश्व कैंसर दिवस कब मनाया गया? तो विश्व कैंसर दिवस मनाया जाता है भाई साहब चार फरवरी को। कब हो? चार फरवरी को। और ये पहली बार कब मनाया गया था? 2000 में। पहली बार कब मनाया गया? सन 2000 में। इसकी तेईसवीं भैया सालगिरह है इस बार। अगर इसकी थीम की बात करें तो इसकी थीम क्या है? Close the care gap. Close the care gap इसकी क्या है? थीम है। यही इसकी थीम भैया 2022 में रहा, तेईसवों में यह रहा और चौबीसों में यह रही, क्लोज द केयर गैप. ये पॉइंट आपको याद रखना है। और बात कर लेते हैं तो ये तेईसवां संस्करण तो हमने मनाया है। कैंसर के अध्ययन को क्या कहा जाता है? बार बार पूछ लेता है। तो कैंसर के अध्ययन को कहा जाता है ओंकोलॉजी। क्या कहा जाता है भाई साहब? ओंकोलॉजी कहा जाता है। अगर आपसे बात करें रक्त कैंसर में किसका प्रयोग किया जाता है, रक्त कैंसर में किसका उपयोग किया जाता है, तो रक्त कैंसर में उपयोग किया जाता है कोबाल्ट साठ का। और थायराइड कैंसर में किसका उपयोग किया जाता है? थायराइड कैंसर में आयोडीन 131 का प्रयोग किया जाता है। ये एग्जामों में बार-बार आपके नज़र आता होगा। बात क्लियर हो गया। आइए आज के हम दूसरे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आज का दूसरा क्वेश्चन है, ईओ विल्सन का निधन हो गया, वो क्या थे, किस क्षेत्र से संबंधित थे? तो ईओ विल्सन साहब का क्या हो गया भाई? निधन हो गया। ये क्या है? जैव विविधता के जनक थे। जैव विविधता के जनक थे भाई साहब ये ईओ विल्सन साहब, इनका निधन हो गया। जैव विविधता की बात आई है तो याद रखिएगा 22 मई को जैव विविधता दिवस मनाया जाता है, ये भी आपसे पूछा जाता है। और जैव विविधता की बात आई है, अभी हाल ही में भारत के लेह लद्दाख में एक शहर है याया तसो। याया तसो को क्या किया गया है? लद्दाख का पहला जैव विविधता विरासत स्थल घोषित किया गया। जैव विविधता विरासत स्थल घोषित किया गया। ये लेह लद्दाख का पहला है। ये इंपॉर्टेंट लाइन आपको याद रखिएगा। याया तसो, ये पॉइंट याद रखिए। याया तसो को क्या कहा जाता है? पक्षियों का स्वर्ग कहा जाता है। अगर पूछे भारत में कुल कितने जैव विवादत जैव विविधता विरासत स्थल हैं, तो टोटल भारत में सैंतीस जैव विविधता विरासत स्थल है। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि छत्तीसवां कौन सा था, ये आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा।
आइए बात कर लेते हैं, अगर आपसे पूछ लिया जाए पहला जैव विविधता भारत में कौन था, तो याद रखिएगा कर्नाटक का है नल्लूर इमली ग्रूव। कर्नाटक का है नल्लूर इमली ग्रूव, ये भारत का पहला जैव विविधता स्थल था, ये भी आपको याद रखना है। आइए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन का नवीनतम सदस्य कौन बना? तो अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन का जो नवीनतम सदस्य बना है ये बना है भैया अफ्रीका का एक देश है जिसका नाम है कांगो गणराज्य। कांगो गणराज्य ये अफ्रीका का नवीनतम सदस्य बना है, ये पॉइंट आपको याद रखना है। कांगो गणराज्य कहाँ का देश है? तो याद रखिएगा ये अफ्रीका महाद्वीप का देश है। कहाँ का भाई साहब? अफ्रीका महाद्वीप का। आइए और आगे बात करते हैं, तो कांगो गणराज्य की बात कर लेते हैं। पहले बात करते हैं अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन इंटरनेशनल सोलर अलायंस आईएसए की बात कर लेते हैं। आईएसए की बात करें तो इसकी स्थापना कब हुई थी भैया? 2015 में। और 2015 में जब कॉप 21 चल रहा था, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी जब चल रहा था, कहाँ पे? फ्रांस में। कहाँ भैया? फ्रांस में चल रहा था, फ्रांस की राजधानी पेरिस में, जो सीन नदी के किनारे है, वहीं पे इसकी क्या होती है स्थापना। और उस समय इसमें दो देश थे, एक भारत था और एक फ्रांस था। कॉप 21 के तहत इसकी क्या होती है स्थापना। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है पूछ लिया जाए तो गुरुग्राम हरियाणा में इसका क्या है हेडक्वार्टर है। आइए बात करते हैं इसका उद्देश्य क्या है। वन सन वन वर्ल्ड और वन ग्रिड, ये इसका उद्देश्य है। अगर आपसे बात कर लेते हैं कुछ ऐसे ही एक ध्येय वाक्य और है, वन अर्थ वन फैमिली और वन फ्यूचर। ये किसका ध्येय वाक्य है भाई साहब? तो ये ध्येय वाक्य है जी ट्वेंटी का थीम है। बात समझ में आ गया। अगर हम कॉप की बात करें तो कॉप 27 कहाँ पे हुआ भाई साहब? तो कॉप 27 हुआ है मिस्र में हुआ है। ये आपसे पूछ ले तो आप सीधे जवाब दे दीजिएगा, 2022 वाला जो कॉप हुआ है ये मिस्र में हुआ है, और जो कॉप 28 होगा ये 2023 में होगा, यूनाइटेड अरब अमीरात में होगा। ये पॉइंट आपको याद रखना है। आइए आगे बढ़ते हैं, कुछ और क्वेश्चनों की चर्चा करते हैं। अगला क्वेश्चन है, देखिए, नेशनल आइस हॉकी चैंपियनशिप 2023 किसने जीता है? तो नेशनल आइस हॉकी चैंपियनशिप 2023 किसने जीता है? तो ये इसका बारहवां संस्करण था। किसने जीता है भाई साहब? आईटीबीपी ने जीता है। किसको हरा के जीता है? लद्दाख स्काउट को हरा करके जीता है। लद्दाख स्काउट को हरा करके जीता है। ठीक है, आईटीबीपी की बात आई है तो ये तीसरी बार इस बार जीत चुका है, ठीक है। अगर आपसे बात करें लद्दाख की, तो लद्दाख की बात करें, सॉरी लद्दाख नहीं, पहले आईटीबीपी की बात कर लेते हैं। इसकी स्थापना उन्नीस सौ बासठ में होती है। किस सीमा पे तैनात होते हैं? भारत और चीन की सीमा पे तैनात होते हैं। भारत और चीन की सीमा के बीच में तैनात रहते हैं। भारत और चीन की सीमा को क्या कहते हैं? मैक मोहन रेखा कहा जाता है, ठीक है। आइए और बात कर लेते हैं, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। और इसके वर्तमान में जो डायरेक्टर जनरल हैं इनका नाम है अनीस दयाल सिंह, ये इनका नाम है, ये भी आपको याद रखना है। आइए और आगे बढ़ते हैं, कुछ और चर्चा करते हैं। अभी हाल ही में हॉकी का एक टूर्नामेंट हुआ था, आपको पता होगा, हॉकी विश्व cup, men's hockey world cup, ये किसने जीता भैया? जर्मनी ने जीता है। कहाँ पे हुआ था 2023 वाला? उड़ीसा, उड़ीसा राउरकेला में हुआ था, ये भी आपसे पूछा जा सकता है। जर्मनी ने जीता है, किसको हरा करके जीता है? तो बेल्जियम को हरा करके ये जीता है। तीसरे नंबर पे कौन सा देश रहा भाई साहब? नीदरलैंड रहा है। ये पॉइंट आपको याद रखना है। हॉकी का एक और कप अभी हाल ही में हुआ है जिसका नाम है Sultan Jauhar cup. Sultan Jauhar hockey cup ये किसने जीता है 2022 में? तो सुल्तान जौहर हॉकी कप ये जीता है किसने? भारत जीता है। किसको हरा करके? ऑस्ट्रेलिया को हरा करके तीसरी बार ये कप भारत जीता है। आइए आगे बढ़ते हैं, कुछ और क्वेश्चनों की चर्चा करते हैं। अगला क्वेश्चन है, Mathrubhumi book of the year का अवार्ड 2023 में किसे मिला है? तो ये मिला है डॉक्टर पेगी मोहन को। किसे मिला है भाई साहब? डॉक्टर पेगी मोहन को ये अवार्ड मिला है, ये आपको याद रखना है। अगर आपसे बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, ग्रेमी पुरस्कार किसे मिला है? ये भारतीय हैं इसलिए इम्पोर्टेंट है। ग्रेमी पुरस्कार किसे मिला है? तो ये मिला है रिक्की केज को मिला है, रिकी केज को मिला है। ये पॉइंट आप याद रखिएगा। ऐसा करने वाले ये चौथे भारतीय हैं रिकी केज, ग्रेमी पुरस्कार इनको मिला है। ग्रेमी पुरस्कार कहाँ दिया जाता है? संगीत के क्षेत्र का पुरस्कार है। एल्बम उल्बम गाना वाना जो लिखा था ओके मिल जाता है। और ग्रेमी पुरस्कार की बात करें तो ये भैया साहब कहाँ दिया जाता है? लॉस एंजल्स अमेरिका में दिया जाता है। ये पॉइंट आपको याद रखना है। आइए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की चर्चा करते हैं। जी हाँ, हमारा अगला क्वेश्चन है बदले गए नामों से। ये जी हाँ, जी हाँ, हमारा अगला क्वेश्चन है बदले गए नाम 2022 और 23 में जो जो नाम बदले गए उनकी चर्चा आइए कर लेते हैं। तो अभी हाल ही में राजपथ का नाम बदला गया है, राजपथ का नाम बदल करके हो गया है कर्तव्य पथ हो गया है। और बात करते हैं चंडीगढ़ एयरपोर्ट का नाम बदल के क्या हो गया है, इसका नाम हो गया है शहीद भगत सिंह एयरपोर्ट हो गया है, शहीद भगत सिंह एयरपोर्ट हो गया, ये आपको याद रखना है। और बात करते हैं होशंगाबाद, होशंगाबाद भैया कहाँ पे है, ये मध्य प्रदेश में है, इसका नाम हो गया है नर्मदापुरम हो गया है, मध्य प्रदेश में है। और मध्य प्रदेश की बात करें तो भोपाल मेट्रो, भोपाल मेट्रो का भी नाम बदला गया है और इसका नाम हो गया है ये क्या भोज मेट्रो, इसका नाम हो गया है भोज मेट्रो। और बात कर लेते हैं अभी हाल ही में डब्ल्यू एच ओ ने मंकी पॉक्स का नाम बदल करके क्या कर दिया है, यम पॉक्स कर दिया है। और बात करते हैं अभी Habibganj railway station, Habibganj railway station का नया नाम हो गया है रानी कमलापति रेलवे स्टेशन, ये भी कहाँ पे है, मध्य प्रदेश में है रानी कमलापति रेलवे स्टेशन। और बात करते हैं कुछ और चर्चा करते हैं, अभी हाल ही में एक पार्टी का नाम बदला गया है जिसका नाम है भैया साहब तेलंगाना राष्ट्रीय समिति, तेलंगाना राष्ट्रीय समिति। इसका नया नाम क्या हो गया आपसे पूछ ले तो इसका नया नाम हो गया है भारत राष्ट्रीय समिति। ये किसकी पार्टी है भैया, तो तेलंगाना के मुख्यमंत्री जगन मोहन रेड्डी की ये क्या है, पार्टी है, इसका नया नाम हो गया है भारत राष्ट्रीय समिति। और बात करते हैं अभी हाल ही में टर्की का नया नाम हो गया है तुर्की, ये टर्की का नया नाम हो गया है तुर्की। और बात कर लेते हैं टर्की के बाद स्वच्छ भारत, जी हाँ स्वच्छ भारत का नया नाम हो गया है सुंदर भारत, का हो सुंदर भारत, इस स्वच्छ भारत का नया नाम हो गया है। रेलवे विश्वविद्यालय का नया नाम भी बदला गया, रेलवे यूनिवर्सिटी का नया नाम हो गया है गति शक्ति विश्वविद्यालय। ये भी आपसे पूछा जाए तो आप जवाब दे दीजिएगा, गति शक्ति। अभी हाल ही में मध्य प्रदेश में एक जगह है जिसका नाम है इस्लाम नगर, जो किलों के लिए फेमस है। इस्लाम नगर का नया नाम हो गया है जगदीशपुर। क्या नाम हो भाई? जगदीशपुर इस्लाम नगर का नया नाम हो गया। ये भी कहाँ पे है? मध्य प्रदेश में। दौलताबाद किले का नया नाम पूछ लिया जाए, दौलताबाद किले का नया नाम हो गया है भाई साहब क्या? देवगिरी किला। ये भी आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है। ये कहाँ पे है? महाराष्ट्र में है। तो ये रहा कुछ बदले गए नामों से संबंधित कुछ बातें आपको याद रखनी है। आइए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, एशिया का पहला फ्लोटिंग पेस्ट फेस्टिवल का नाम क्या है? तो इसका नाम है भाई साहब Gandhi Sagar floating festival. Gandhi Sagar फ्लोटिंग फेस्टिवल, ये इंपॉर्टेंट है भाई साहब। और बात करते हैं कहाँ पे मनाया गया, ये मध्य प्रदेश में मनाया गया। मध्य प्रदेश में कहाँ पे? मंदसौर में मनाया गया है। गांधी सागर एक बांध भी है, गांधी सागर बांध किस नदी पर है? तो याद रखिएगा ये है भाई साहब चंबल नदी पर। किस राज्य में है? मध्य प्रदेश में है। ये भी आपसे पूछे तो आप जवाब दे दीजिएगा, मध्य प्रदेश में मनाया गया है। मध्य प्रदेश की बात अभी ऊपर हमने किया है कि यहाँ पे क्या-क्या, होशंगाबाद का नाम बदला गया, भोपाल मेट्रो का नाम बदला गया, हबीबगंज का नाम बदला गया, इस्लाम नगर का नाम यहाँ पे बदला गया है। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है भैया? शिवराज सिंह चौहान है, यहाँ के मुख्यमंत्री हो गए। और यहाँ के राज्यपाल हो गए मंगू भाई छगन भाई पटेल, यहाँ के क्या है? राज्यपाल हैं। हीरा, बांधवगढ़, पन्ना, पेंच, ये सभी नेशनल पार्क कहाँ पे है? मध्य प्रदेश में है। ये भी आपसे पूछा जाए तो आप बता दीजिएगा। आइए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, government e market place report 2023 जारी हो गया। तो ये क्या है? तो ये ऑनलाइन शॉपिंग से संबंधित है। कौन सी ऑनलाइन शॉपिंग से ज़्यादा बिकी है? तो इसे शॉर्ट में कहा जाता है GM report, government e market place. ठीक है, तो इसमें बात करें एम एस एम ई सामानों को खरीदने में सामानों को, सामानों का सबसे बड़ा खरीदार कौन बना? सबसे बड़ा खरीदार कौन बना है एम एस एम ई सामान, सामान को? तो ये बना है भैया रक्षा मंत्रालय। रक्षा मंत्रालय के भाई इसके मंत्री कौन है? राजनाथ सिंह है रक्षा मंत्रालय के मंत्री, जिनका संसदीय क्षेत्र क्या है? लखनऊ है, उत्तर प्रदेश की राजधानी। आइए अब बात कर लेते हैं और पूछे राज्यों में कौन सबसे ज़्यादा एम एस ई सामान खरीदा है? तो उत्तर प्रदेश खरीदा है। M S M E micro small and medium enterprises, ये इसका पूरा नाम होता है। किस मंत्रालय के अधीन जी एम रिपोर्ट जारी होता है? तो वाणिज्य मंत्रालय। वाणिज्य मंत्रालय के अधीन ये काम करता है। और वाणिज्य मंत्रालय के मंत्री वर्तमान में कौन है? तो याद रखिएगा पीयूष गोयल हैं। एम एस एम ई की बात आई है तो आपको बताना है वर्तमान में भारत के एम एस एम ई मंत्री कौन हैं। और बात कर लेते हैं एम एस एम ई डे कब मनाया जाता है? 27 जून को एम एस एम ई डे मनाया जाता है, ये आपको याद रखना है। और बात कर लेते हैं अभी एम एस एम ई ने बहुत सारी योजनाएं चालू की हैं। पहला समर्थ अभियान किसने शुरू किया है? तो इन्होंने ही शुरू किया है एम एस एम ई मंत्रालय। और एक योजना इन्होंने चालू किया रैंप योजना। क्या भाई साहब? रैंप योजना इन्होंने चालू किया है। किसकी मदद से चालू किया है? वर्ल्ड बैंक की मदद से रैंप योजना इन्होंने क्या की है? चालू की है। ये पॉइंट याद रखना। जीएम रिपोर्ट पहली बार कब प्रकाशित हुआ था? 2016 से ये प्रकाशित हो रहा है। तो ये रहा आज का हमारा क्वेश्चन। वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you, धन्यवाद।